हे गाइस, welcome और welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम ऑक्सी ब्लीच के बारे में बात कर रहे हैं, जो बहुत ही अच्छा ब्लीच है ऑक्सी लाइफ। तो इसका उपयोग कैसे करेंगे, इसे यूज़ कैसे करेंगे, तो इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, इसकी प्राइस एटी फाइव रुपीज़ है और इसकी जो सेल्फ लाइफ है दो साल है, तो इसे आप आसानी से लगा सकते हैं। तो इसका जो क्रीम है इस तरह से है कुछ, और इसके बॉक्स आप देख ही सकते हैं। और इसे हमें थ्री टाइम यूज़ करना है, ये थ्री टाइम के लिए ही आता है। तो जो ब्लीच है आप एक दो महीने बाद ही यूज़ करें कि नहीं पंद्रह दिन पे लगा लिया फिर और कुछ। और इसमें देखिए स्पून वगैरह सब चीज़ हमें मिल जाते हैं। और ये जो जेल फॉर्म है ये लास्ट में हमें अप्लाई करना होता है। और इसमें देखिए डार्क के लिए कितना टाइम तक रखना है और वाइटनेस के लिए, फेयर के लिए, ये सब हमें देख लेना है, उसी हिसाब से हमें अप्लाई करना है। तो पंद्रह मिनट से ज़्यादा नहीं रखना है और जिसकी फेयर स्किन है उसको तो दस मिनट ही काफ़ी है। तो अब हम इसे एक से डेढ़ स्पून ले लेते हैं अपने फेस पे अप्लाई करने के लिए इस तरह से। अब हम एक्टिवेटर डालेंगे। तो मेन एक्टिवेटर होता है हमें कितना यूज़ करना है। तो इस तरह से हमें एक ढक्कन जो है पूरा फुल एक ढक्कन नहीं, वो जो अंदर से एक ढक्कन है वो हमें लेना है कुछ इस तरह से। और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद ही इसे हमें अच्छे से वन मिनट तक तो अच्छे से मिक्स करना है। और अगर आप यूज़ कर रहे हैं फ़र्स्ट टाइम तो इसे अपने स्किन पर आप यूज़ कर लें, हाथ पर या कान के पीछे। तो इस तरह से आप हेयर बैंड लगा सकते हैं। तो बालों पर आप कुछ इस तरह से दुपट्टे वगैरह बांध लें ताकि आपके बालों पर कहीं ना लगे। तो इस तरह से हमने फेस को वॉश कर लिया है। और इस तरह से किनारे पर मीन्स जहाँ हमारे डार्क सर्कल ज़्यादा होते हैं जैसे ब्लैक्स, तो वहाँ पर हमें पहले लगाना है। तो इस तरह से, और चीक पे तुरंत ही नहीं लगाना है, पहले हमारे जहाँ बाल वगैरह ज़्यादा होते हैं वहाँ हमें लगाना है, जैसे ऊपर से लेके फिर चीक पर आने हैं हमें। फिर ये देखिए कुछ सूख चुका है हमारा ब्लीच। अब इसे हमें दस मिनट रखना था, तो ये दस मिनट पूरे हो चुके हैं। अब हम गीला कपड़ा करके इसे इस तरह से पोंछ रहे हैं। और आप चाहें तो डायरेक्ट मुंह को धुल सकते हैं, पर साबुन वगैरह मत लगाएं और इसे अच्छे से धुल करके। और ये देखिए हमें हमेशा कॉटन के कपड़े से ही फेस को पोंछना चाहिए। और ये देखिए जेल फॉर्म में कुछ इस तरह से मिला है हमें, इसे हमारे फेस पे जलन वगैरह नहीं होती है। एक काफ़ी अच्छा फॉर्मूला है अपने फेस पे अप्लाई करने का। इसे दो, एक से दो मिनट अप्लाई करके अपने फेस को मसाज कर लेना है। इसे आपको बहुत ही बेटर फील होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर।